नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी क्लास में। आज हम अपने HP GK series का सिक्सटीन लेक्चर स्टार्ट करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये सीरीज़ हमारी टोटल फोर्टी लेक्चर्स की रहेगी और इसमें हम Himachal Pradesh GK का पूरा सिलेबस कंप्लीट करेंगे और हम हर चीज़ को टॉपिक वाइज देखेंगे ताकि हमें याद करने में ईजी रहे। अगर आपका Himachal Pradesh GK से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो इस सीरीज़ को देख के आप उसे बड़े आराम से कर पाएंगे। चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। जो आज का हमारा टॉपिक है वो है जनगणना 2011, जो आपकी Himachal Pradesh में और या फिर पूरे इंडिया में बोले हम, जो लास्ट जनगणना हुई थी वो 2011 में हुई थी। और इस टॉपिक से आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है आमतौर पर। चलिए हम देखते हैं इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एग्जाम में आ सकते हैं। अगर आपका क्वेश्चन बनता है तो कुछ इन्हीं पॉइंटों में से बनेगा। सबसे पहले आपका Himachal Pradesh की जनसंख्या। आपकी Himachal Pradesh की जनसंख्या 2011 जनगणना के हिसाब से sixty eight lakh fifty six thousand five hundred nine है। ठीक है, अट्ठासठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ नौ ये आपकी Himachal Pradesh की जनसंख्या है 2011 जनगणना के हिसाब से। और जो आपकी सर्वाधिक जनसंख्या थी वो कांगड़ा जिले में थी। ठीक है, सर्वाधिक जनसंख्या आपकी कांगड़ा जिले में थी। मैं आपको जनसंख्या भी बता देता हूँ, पंद्रह लाख सात हज़ार दो सौ तेईस ये आपकी सर्वाधिक जनसंख्या कांगड़ा जिले में है Himachal Pradesh की। और सबसे कम जनसंख्या आपकी लाहौल एंड स्पीति में है। हिमाचल की सबसे कम जो आपकी जनसंख्या है वो लाहौल एंड स्पीति में है। कितनी है? इकतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस ये आपकी लाहौल स्पीति की जनसंख्या है। जो आपकी Himachal Pradesh की जनसंख्या है वो भारत की जनसंख्या का 0.57% है। ठीक है, इंडिया की पॉपुलेशन का टोटल 0.57% है आपकी हिमाचल की जनसंख्या। जो आपकी सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या है वो शिमला में है और सबसे कम आपकी लाहौल एंड स्पीति में है। और हिमाचल अपने इंडिया का एकमात्र स्टेट है जिसकी 90% पॉपुलेशन रूरल एरिया में रहती है। जो आपकी 90% पॉपुलेशन है वो रूरल एरिया में रहती है यानी गाँव में, और 10% शहरों में यानी सिटी में। ठीक है, फिर देखते हैं हम सबसे अधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या। अनुसूचित जाति का मतलब होता है एससी, शेड्यूल कास्ट जनसंख्या। तो आपकी सबसे अधिक अनुसूचित जाति यानी एससी जो जनसंख्या है वो कांगड़ा में है। और अगर आपको पूछे कि सबसे कम आपकी एससी जनसंख्या कहाँ पर है यानी अनुसूचित जाति, तो आपकी वो है लाहौल एंड स्पीति में।
ठीक है, सबसे कम है आपकी लाहौल स्पीति में और सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति जनसंख्या कांगड़ा में है। और आपकी सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी, जो आपकी एसटी की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है वो कहाँ पर है? वो आपकी चंबा में है और सबसे कम है ऊना में। ठीक है, जो आपकी एसटी, एसटी की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट में और सबसे कम है ऊना डिस्ट्रिक्ट में। फिर हम देखते हैं Himachal Pradesh की दशकीय वृद्धि, यानी 2001 से 2011 10 सालों में क्या कितनी वृद्धि हुई Himachal Pradesh की पॉपुलेशन में, वो थी आपकी 12.81%। इतना इंक्रीज देखने को मिला जो आपकी 2000 की एक की जनसंख्या थी और 2011 की जनसंख्या में। जो आपकी सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई थी जनसंख्या में वो ऊना डिस्ट्रिक्ट की हुई थी। जो आपकी ऊना थी उसकी 16.24, 16.24% इंक्रीज देखने को मिला जनसंख्या में। और आपकी जो लाहौल स्पीति थी उसमें डिक्रीज देखने को मिला। जो आपकी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट है उसकी जो आपकी 2011 में पॉपुलेशन थी वो 31,000 थी और 2001 में 33,000 कुछ थी, तो उसमें डिक्रीज देखने को मिला। कितना देखने को मिला? माइनस में 5.10%। ये आपकी लाहौल स्पीति की डिस्ट्रिक्ट में डिक्रीज देखने को मिला। वो एकमात्र डिस्ट्रिक्ट थी आपकी Himachal Pradesh की जिसमें डिक्रीज देखने को मिला पॉपुलेशन में। बाकी आपकी ऊना की सबसे ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिला। दशकीय वृद्धि दर आपकी ऊना डिस्ट्रिक्ट की सबसे ज़्यादा थी और हिमाचल की थी आपकी 12.81%। फिर आपका लिंग अनुपात यानी सेक्स रेशियो, जो आपका Himachal Pradesh का सेक्स रेशियो है वो है 974। इसका यही मतलब होता है कि अगर आपकी 1000 फीमेल्स हैं, सॉरी 1000 मेल्स हैं, तो उसमें आपकी टोटल कितनी फीमेल की पॉपुलेशन है, तो Himachal Pradesh में 974 फीमेल्स हैं। 1000 मेल के ऊपर 974 फीमेल्स हैं। तो आपकी जो लिंग अनुपात सेक्स रेशियो है हिमाचल का वो है 974। और सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला आपका हमीरपुर है। जो आपका हमीरपुर है उसमें सर्वाधिक लिंग अनुपात है, कितना है? 1096। 1000 मेल्स के ऊपर 1096 आपकी फीमेल्स है। और जो आपका सबसे कम लिंग अनुपात है Himachal Pradesh में वो किन्नौर का है। जो आपका किन्नौर जिला है उसका लिंग अनुपात मात्र 818 है, यानी अगर 1000 मेल है तो आपकी फीमेल उसमें फीमेल पॉपुलेशन 818 ही है। ठीक है, सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला आपका हमीरपुर है और सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला किन्नौर है।
अगर हम देखें ज़ीरो से छः वर्ष यानी ज़ीरो से सिक्स वर्ष का Himachal Pradesh का लिंग अनुपात कितना है, तो वो आपका है 906। जो आपकी ज़ीरो से सिक्स वर्ष की आयु में जो बच्चे हैं उसमें अगर हम देखें कि लिंग अनुपात कितना है तो हिमाचल का 906 है। और सर्वाधिक आपका लाहौल डिस्ट्रिक्ट का है, लाहौल एंड स्पीति का। जो आपका लाहौल एंड स्पीति का है वो है 1013, ये आपका लाहौल एंड स्पीति का है। और ये आपका Himachal Pradesh ही नहीं पूरे इंडिया में सब डिस्ट्रिक्ट्स में सबसे ज़्यादा है 1013, जो ज़ीरो से छः वर्ष में लिंग अनुपात है। ठीक है, हिमाचल का है 906 और जो आपका सबसे ज़्यादा है वो लाहौल स्पीति में 1013, और ये इंडिया में सभी डिस्ट्रिक्ट्स में सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात है। फिर आपका Himachal Pradesh की साक्षरता, जो आपकी Himachal Pradesh की साक्षरता है 2011 के हिसाब से वो है 83.78%, यानी टोटल 83.78% टोटल 100% में से लोग पढ़े लिखे हैं। अगर हम मेल की देखें, इसमें जो आपकी मेल की साक्षरता है वो है 90.83% और आपकी फीमेल की है 76.60%। ये आपकी मेल की है। एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है कि आपकी फीमेल की कितनी लिटरेसी है यानी साक्षरता है Himachal Pradesh में, तो आपका आंसर होगा 76.60%। और अगर आपको जानने की 83.78 कैसे आया, तो अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे और 2 से डिवाइड कर दोगे तो आपका बनता है 83.78। जो आपकी मेल की साक्षरता है और फीमेल की, इनको ऐड करके 2 से डिवाइड करके एक एवरेज बन गया 83.78। तो आपकी हिमाचल की साक्षरता है 83.78%। फिर आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला, जो आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है वो है हमीरपुर। अगर हम देखें कि पूरे इंडिया में हिमाचल का साक्षरता में क्या स्थान है तो वो पांचवा है। सबसे ज़्यादा जो आपकी साक्षरता वाला स्टेट है वो है केरल, और पांचवें नंबर में आता है आपका Himachal Pradesh. सबसे पहले आपका केरल, ये लिख देता हूँ मैं केरल, फिर आपका मिजोरम, मिजोरम, फिर आपका गोवा, फिर आता है आपका त्रिपुरा, और फिर आता है आपका Himachal Pradesh. तो आपका पाँचवें नंबर में साक्षरता के मामले में Himachal Pradesh. फिर आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला हमीरपुर है। सबसे कम साक्षरता वाला जिला आपका चंबा है। अगर एग्जाम में पूछ ले कितने परसेंट, तो जैसे सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला आपका हमीरपुर है, इसकी आपकी 89.01% साक्षरता, और चंबा की आ जाए तो आपकी है 70 3.63%, ठीक है। सबसे कम आपका साक्षरता वाला जिला है चंबा और सबसे ज़्यादा है हमीरपुर। फिर है आपका Himachal Pradesh की जनसंख्या घनत्व कितना है, तो वो है 123। Himachal Pradesh का जनसंख्या घनत्व है 123। कि आपके पर एक किलोमीटर में कितने लोग हैं, तो आपके 123 लोग हैं। फिर आपका सर्वाधिक जनसंख्या वाला घनत्व वाला जिला वो है आपका हमीरपुर, इसमें आपको 406 है घनत्व, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला है हमीरपुर। फिर आपका सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला ये आपका लाहौल एंड स्पीति, इसमें आपका सबसे कम जनसंख्या घनत्व है मात्र दो ही है कि पर किलोमीटर में आपको दो ही लोग मिलेंगे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। आपको जनगणना 2011 में क्या क्या पता होना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन इन्हीं पॉइंट्स में से कुछ बन जाता है। चलिए हम अपना अगला टॉपिक देखते हैं। अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है फर्स्ट इन Himachal Pradesh. ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी आपको पुलिस हो चाहे पटवारी, फॉरेस्ट गार्ड, इन पेपरों में क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। चलिए मैं आपको कुछ नाम बताऊंगा, इनको आपको याद रखना है। पहला आपका फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी, ये थे आपके के एल मेहता, यानी पहले मुख्य सचिव, Himachal Pradesh के पहले मुख्य सचिव थे के एल मेहता। फिर है आपका फर्स्ट लोकायुक्ता, ये थे आपके जस्टिस टी वी आर टाटाचारी। ये Himachal Pradesh के 1983 में फर्स्ट लोकायुक्ता बने थे टी वी आर टाटाचारी। फिर है आपका first chairman of H P administrative tribunal, ये आपके थे जस्टिस हीरा सिंह ठाकुर। ये Himachal Pradesh के 1986 में फर्स्ट चेयरमैन बने थे एचपी एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के जस्टिस हीरा सिंह ठाकुर। फिर आपका first vice chancellor of HP university, HP university Shimla यानी एचपीयू, इसके जो आपके पहले उपकुलपति थे वो थे रामकरण सिंह। जो आपकी एचपीयू की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी वो 1970 में हुई थी। फिर आपका first vice chancellor of agriculture university Palampur, इसकी जो आपकी स्थापना हुई थी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की पालमपुर में 1978 में हुई थी और इसके पहले उपकुलपति हैं डॉक्टर हेतराम कालिया। जो आपके इसके पहले वाइस चांसलर हैं वो है डॉक्टर हेतराम कालिया। फिर आपकी first vice chancellor of horticulture university Nauni, जो कि आपकी सोलन में है, ये आपकी इस्टेब्लिश्ड हुई थी 1985 में और इसके उपकुलपति हैं एम आर ठाकुर, पहले वाइस चांसलर हैं डॉक्टर एम आर ठाकुर। फिर आपका first governor to die in office, ये थे आपके श्री सुरेंद्र नाथ। Himachal Pradesh का अगर पूछ लिया जाए पहले गवर्नर कौन थे तो आपका आंसर होगा एस चक्रवर्ती, ठीक है। और first governor to die in office थे वो थे श्री सुरेंद्र नाथ। फिर आपका first women to represent Himachal Pradesh in Lok Sabha, ये थी आपकी राजकुमारी अमृत कौर। फिर आपकी first women minister in the union cabinet, ये भी आपकी राजकुमारी अमृत कौर थी, ये आपकी इंडिया की पहली हेल्थ मिनिस्टर भी थी।
फिर आपका first member of the Rajya Sabha, ये थे आपके श्री चिरंजी लाल वर्मा। आपके हिमाचल से टोटल थ्री सीट्स हैं राज्यसभा के लिए और फोर हैं लोकसभा के लिए। फिर आपका फर्स्ट एजुकेशन डायरेक्टर, ये थे आपके Shri K L Sethi. First winner of the Victoria Cross, ये थे आपके लेट जमादार लाला राम। फिर आपका first winner of Paramvir Chakra, ये थे मेजर सोमनाथ शर्मा। ये हिमाचल नहीं पूरे इंडिया के पहले परमवीर चक्र जीतने वाले विजेता थे। इनका नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा। फिर आपका first winner of Mahavir Chakra, ये आपके लेफ्टिनेंट कर्नल कमान सिंह। फिर आपका first winner of Vir Chakra, ये थे आपके हविलदार तोपके। ये सारे नाम आपको याद होने चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है इनमें से, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर आपका first president of police medal, ये आपका जो पहला पुलिस प्रेसिडेंट मेडल मिला था वो था गंगवीर सिंह को मिला था। फिर first chairman of H P S S B Hamirpur, जो आपकी थर्ड और फोर्थ क्लास की जो जॉब्स होती है उनकी जो नोटिफिकेशन या जो उनके टेस्ट लिया जाता है वो आपका H P S S B द्वारा ही लिया जाता है, जो कि आपका हमीरपुर में है। इसके जो आपके पहले चेयरमैन थे वो थे श्री के सी मल्होत्रा। फिर आपका first person to climb Mount Everest, ये आपके सुनील शर्मा थे, Himachal Pradesh के पहले पर्सन थे, यानी पहले व्यक्ति थे जो माउंट एवरेस्ट में चढ़े थे। ये आपके मंडी के रहने वाले हैं Sunil Sharma. Youngest girl to scale Mount Everest, ये आपकी डिकी डोलमा है। फिर आपका first represent first to represent India in Olympic hockey, ये आपके चरणजीत सिंह है, ये ऊना के रहने वाले थे और इन्होंने 1964 टोक्यो ओलंपिक्स में इंडिया टीम की कप्तानी भी की है, जो आपकी हॉकी की टीम थी इंडिया की उसकी कप्तानी भी की है। फिर आपके फर्स्ट इंफॉर्मेशन कमिश्नर, ये थे आपके Shri P S Rana. First judicial commissioner, ये थे आपकी justice J N Banerjee. First women chief secretary of HP, ये थी आपकी miss Asha Swaroop. First police chief, ये थे आपके Shri S R Chaudhary, I G P थे। First army chief from HP, ये थे आपके general V N Sharma. First radio station in HP, ये आपका शिमला में था, जो आपका पहला रेडियो स्टेशन था Himachal Pradesh को शिमला में था। First private radio station in HP, ये था आपके 91.9 बिग एफएम शिमला। फिर आपका first hydel project executed by the state government, इसमें थोड़ा गलत हो गया है, आपका गिरी जो हाइडल प्रोजेक्ट है वो है। For socio economic upliftment of tribal people, आपकी जो स्कीम चलाई गई थी डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। फिर आपका first hydel project executed by the state government, ये आपका सही है, गिरी हाइडल प्रोजेक्ट, जो आपका पहला हाइडल प्रोजेक्ट था जो आपकी एचपी गवर्नमेंट द्वारा चलाया गया था वो था गिरी हाइडल प्रोजेक्ट। जो इसकी पावर है वो 60 मेगावाट है, यहाँ थोड़ा गलत लिख दिया है, ठीक है।
फिर आपका first hydro electric project with underground switch yard, ये आपका डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में संजीत विद्युत परियोजना है, ठीक है। जो आपकी अंडरग्राउंड परियोजना है ये आपकी संजय विद्युत परियोजना, इसे बाबा परियोजना भी कहते हैं, ये आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। फर्स्ट रेलवे लाइन ये आपकी कालका शिमला थी, जो आपकी 1903 में बनके तैयार हो गई थी लॉर्ड कर्जन के टाइम पे। फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन ये आपके 1952 में हुए थे। फर्स्ट विधानसभा इलेक्शन ये आपके 1951 में हुए थे और आपके जो वाई एस परमार थे वो पहले चीफ मिनिस्टर भी बने थे Himachal Pradesh के। फिर आपका फर्स्ट फाइव ईयर प्लान ये 1951 से 56 तक चला। फर्स्ट पक्का हाउस इन शिमला ये मेजर कैनेडी द्वारा बनाया गया था 1822 में। First governor general to visit Shimla ये थे आपके Lord Amherst in nineteen sorry in 1827। First recipient of doctor Y S Parmar award ये थे आपके मियाँ गोवर्धन सिंह। फिर था आपको फर्स्ट, ये आपके साहित्य के लिए दिया जाता है। First recipient of Pahadi Gandhi Baba Kanshiram award ये आपके जयदेव किरण थे। जो आपके पहले विजेता थे चंद्रधर शर्मा गुलेरी अवार्ड के वो थे श्री केशव नारायण। फिर आपका first recipient of Parshuram award ये आपकी सुमन रावत थी, इनको 1987 में मिला था एथलेटिक्स के लिए। ये अवार्ड ये सुंदरनगर की रहने वाली है आपकी सुमन रावत, पहली परशुराम जीतने वाली थी Himachal Pradesh की। जो आपका परशुराम अवार्ड है वो Himachal Pradesh का सबसे बड़ा अवार्ड भी है खेलों के लिए। फिर आपका first person from HP to become chief justice of India ये आप थे मेहरचंद महाजन थे, ये आपके कांगड़ा के रहने वाले हैं, ये इंडिया के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। फिर आपका first Muslim invader to plunder the Kangra fort ये आपके मोहम्मद गजनी थे, इन्होंने 1009 एडी में आपके Himachal Pradesh में अटैक किया था और यहाँ के ख़जाने को लूटा था। जो आपका ब्रिजेश्वरी टेम्पल है उसको डिस्ट्रॉय भी किया था इन्होंने। फिर आपका first Mughal ruler of Kangra ये आपके अकबर थे। First private university in Himachal Pradesh ये आपकी वाकनाघाट में थी, JP university of information technology. First heritage city in HP ये आपकी मंडी थी। First village in India to be given heritage status in 1997 AD ये थी आपकी प्रागपुर, ये आपकी कांगड़ा में। First comedy serial of HP ये आपका चंदू नंदू था। First international cricket stadium in HP ये आपका धर्मशाला था, यहाँ पर 2013 में इंडिया और इंग्लैंड के बीच में पहला मैच भी हुआ था। First international sorry first information technology park ये आपका मौजा मझोल वाकनाघाट में है। फिर आपका ओल्डेस्ट फोर्ट इन एचपी या आपका कांगड़ा फोर्ट है, इसे नगरकोट फोर्ट भी कहते हैं, नगरकोट फोर्ट। फिर आपका ओल्डेस्ट प्रिंसली स्टेट ये आपकी त्रिगर्ता थी, कांगड़ा का जो पहले बोलते थे आपका त्रिगर्ता ही बोलते थे। फिर आपकी oldest democracy in the world ये आपकी मलाना में, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। फिर आपका ओल्डेस्ट हिमाचली न्यूज़पेपर ये है क्षत्रिय तेज। और आपकी oldest painting school of HP ये थी बसोहली स्कूल ऑफ पेंटिंग जो आपकी जम्मू से आई थी Himachal Pradesh में।
अगर आपको आज की क्लास हमारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप Himachal Pradesh police constable 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा बनाई गई टेस्ट सीरीज़ ज़रूर लीजिएगा, जिससे आपको अपनी प्रिपरेशन के बारे में पता लग जाएगा। ये स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर WhatsApp करके आप पूरी डिटेल ले सकते हैं। Thank you.